News11 सच है तो दिखेगा।
नमस्कार, जोहार, मैं अभिषेक भारती, आप News11 Bharat देख रहे हैं। संतोषम परम सुखम, अक्सर यही बात तो सुनते आते हैं हम, लेकिन Jharkhand के लिए संतोषम परम दुखम हो गया है। जिधर देखिए हमारे Ranchi ग्रामीण के अवर निबंधक संतोष जी ने कोई ना कोई कारनामा उधर कर ही दिया है। अब जो नया मामला हम आपको आज दिखाएंगे वो Ranchi के अरगोड़ा अंचल से जुड़ा है, जहां हुजूर ने आदिवासी जमीन तीन सामान्य लोगों के नाम कर दी है। बाकायदा तीन लोगों के नाम रजिस्ट्री हुई है। आखिर हर बार हम आदिवासी ही क्यों ठगे जाते हैं? आखिर हर बार हम मूलवासी आदिवासियों को ही बेवकूफ क्यों समझा जाता है? संतोष जी, शायद आप हमारी शक्ति को कम आंक रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लगता है कि आप ऐसा करते रहेंगे और हम तमाशा देखते रहेंगे। सबसे पहले ये रिपोर्ट देखिए कि कैसे सीएनटी के तहत आने वाली जमीन, वो जमीन जो छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट के तहत आती है, उस जमीन की रजिस्ट्री हो गई तीन सामान्य लोगों के नाम, और वो भी बीच शहर। ये रिपोर्ट दिखाइए आप। संतोष को संतोष ही नहीं होता। अवर निबंधक संतोष की कारगुजारी, बदल दिया जमीन का नेचर, सीएनटी जमीन को बना दिया सामान्य, तीन लोगों के नाम हो गई जमीन की रजिस्ट्री। अरगोड़ा अंचल के अरगोड़ा मौजा का है मामला। Ranchi ग्रामीण के अवर निबंधक संतोष कुमार, जिनकी कारस्तानियां दिखा दिखाकर अब हम थकने लगे हैं, पर उनकी कारस्तानियां खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही और ना ही सरकार उन पर कार्रवाई का मानस बना पा रही। ताजा मामला Ranchi के अरगोड़ा अंचल का है, जहां एक सीएनटी नेचर की जमीन की रजिस्ट्री एक सामान्य के नाम से हो गई। मौजा अरगोड़ा, खाता नंबर दो सौ छियासठ, प्लॉट नंबर एक सौ तैंतालीस, एक सौ पैंतालीस, एक सौ छियालीस, ग्यारह हजार एक सौ अठहत्तर और तीन हजार नौ सौ सतासी। ये जमीन मंगल डोम, बांधू डोम, शंकर डोम, शुकर डोम और महादेव डोम की थी। जमीन इन सब की खतियानी जमीन थी। ये जमीन इन्हें काम करने के एवज में महाराजा प्रताप उदयनाथ शाहदेव से मिली थी। डोम जाति एससी कैटेगरी में आती है।
यानी इस जमीन का नेचर सीएनटी एक्ट के अंतर्गत आएगा।
अरगोड़ा मौजा के दो सौ छियासठ खाता मंगल डोम, बंधु डोम एवं अन्य के नाम से खतियानी रैयत के नाम से ये दर्ज है और इसमें टोटल पाँच प्लॉट्स हैं, एक और भी आगे प्लॉट्स हैं इसमें। तो ये 145 प्लॉट है, इसका रकबा है 36 डिसमिल रकबा है और ये उन्हीं लोगों के वंशजों के नाम अभी खाता खाता चल रहा है।
संतोष कुमार ने इस जमीन की रजिस्ट्री कांति कुमारी, ज्योति कुमारी और निभा कुमारी के नाम से कर दिया। तीनों सामान्य कैटेगरी के लोग हैं जो कि गलत है और हमारी बात से अरगोड़ा सीओ भी इत्तेफाक रखते हैं।
ये खतियानी रैयत चूँकि मंगल डोम है तो ये सीएनटी में जो जातियां हैं उनके ये आच्छादित हैं और 46 इसमें जरूर लागू होता है। तो बिना परमिशन के ज़मीन की खरीद बिक्री इलीगल होती है ऐसे खतियानी रैयतों के मामले में।
संतोष कुमार वो अवर निबंधक हैं जिनके खिलाफ Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र में भी आवाज उठी थी, लेकिन अब तक संतोष कुमार अपने पद को सुशोभित कर रहे हैं। आखिर संतोष कुमार को कौन बचा रहा है? संतोष कुमार के सिर पर किसका वरदहस्त है? क्या संतोष पर कार्रवाई से पीछे हट रहा है विभाग? आखिर क्यों संतोष कुमार पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है? Ranchi से News11 Bharat के लिए आकाश भार्गव की रिपोर्ट। तो देखा आपने कैसे सीएनटी के तहत आदिवासी जमीन और उस जमीन की रजिस्ट्री हो गई। जब पूछा जाता है तो संतोष साहब कहते हैं कि भाई मैंने तो रजिस्ट्री कर दी, अब आप कर लीजिए, क्या करिएगा। तो क्या हम इतने कमजोर हैं? क्या सरकार प्रशासन इतनी कमजोर है कि वो एक्शन नहीं ले सकती? संतोष के खिलाफ विधानसभा में भी मामला उठा है, इसके बावजूद अब तक अगर इस पर एक्शन नहीं हुआ है तो क्या समझा जाए कि ये लाल फीताशाही हावी है सरकार पर? आखिर ये द्योतक क्या है, ये सिंबल किस चीज का है? इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ दो मेहमान जुड़े हुए हैं। हमारे साथ प्रेमशाही मुंडा साहब जुड़े हुए हैं, आदिवासी जन परिषद के सदस्य हैं, आदिवासी जन परिषद से इनका संबंध है। हमारे साथ सुशांतो मुखर्जी साहब जुड़े हुए हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, मासद से भी इनका संबंध है। सबसे पहले मैं प्रेमशाही मुंडा साहब आपके पास आना चाहूंगा। बड़ा दुख के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि आखिर आदिवासी मूलवासी ही जमीनों के मामले में टारगेट में क्यों है? एक अधिकारी बड़ी आसानी से एक आदिवासी जमीन जनरल को रजिस्टर कर देता है और हम तमाशा देख रहे हैं, और सबसे बड़ी बात है कि उस पर कार्रवाई नहीं होती। मैं रोज यहां पर आकर के और बाकायदा मैं लिटरली शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं कि मैं भौंक के जाता हूं, मैं भौंकता रहता हूं। शायद दर्शक भी अब सोचते होंगे कि ये रोज आठ बजे लेकर के बैठ जाता है जमीन जमीन, आखिर ये क्या चीज है? क्या हमारा कोई पर्सनल एजेंडा आखिर क्यों है ऐसा? लेकिन सच्चाई यही है कि हम आदिवासी मूलवासी झारखंडियों की जंग लड़ रहे हैं।
मैं जिधर देखता हूं उधर देखता हूं कि हम झारखंडियों की जमीन लूटी जा रही है और ऐसे चंद अधिकारी जो ईमानदारी का चोला पहन करके और हम मूलवासियों को, आदिवासियों को लूट रहे हैं। जैसे इसी में देख लीजिए प्रेमशाही जी,
एक साल हो गया आपके स्टूडियो में हम लोग आए और जमीन लूट का जो आपने आंदोलन छेड़ा है, ये News11 को आपको मेरी ओर से शुभकामना देते हैं ये काम हम आदिवासियों को करना चाहिए था हम आदिवासी संगठन को करना चाहिए था।
जी। जी,
और जो यहाँ सीएनटी एक्ट, एसपीटी एक्ट और जल जंगल जमीन जो बातें करती उस पार्टी को करना चाहिए था, लेकिन आपने इस आंदोलन को शुरुआत किया है, इसलिए मैं आपके साथ हूं। और मैं कहना चाहता हूं कि जितने भी रजिस्ट्रार हैं, ये तो हम समझते हैं छोटी मछली है, बड़ी मछली यहाँ के नौकरशाह, यहाँ के राजनेता। अभी बात आपका कहावत सुने कि विधानसभा में भी इनकी बात उठी। अब मैं देखता हूं कि रजिस्ट्री डिपार्टमेंट का जो है वो कोई भी चीज को रजिस्ट्री कर देते हैं। अभी मैं एक मामला आया है बुंडू के क्षेत्र में, कोरदा जो है ये मौजा में 1200 एकड़ जमीन छीनी जा रही है। खुटकटी जमीन को एक पवन बजाज नामक एक व्यापारी है, मारवाड़ी है, वो कैसे वहां जमीन को ले रहा है। झूठा पंद्रह सौ एकड़ झूठा हुक्मनामा बना करके।
पंद्रह सौ एकड़ जमीन का मामला है,
और सबसे बड़ी चीज, गवर्नमेंट की जमीन को बेचा, उसको जंगल की जमीन को बेचा, ये दस्तावेज है मेरे पास। तो हम ये देखते हैं कि जितने भी हम लोग आंदोलन करते हैं ईमानदारी से, जो बड़े जो राजनेता हैं, चाहे कोई भी पार्टी हो, जमीन आदिवासी मूलवासी के हित में जो बारह वर्षों से जो अलग राज्य उन्नीस वर्ष हुआ, कोई भी आदिवासी मूलवासी समाज को न्याय नहीं, न्याय नहीं किया है, चाहे जमीन का मामला हो चाहे अन्य मामला हो। और ये जो रजिस्ट्रार जो लोग हैं, ये भगवान है आज के दिन में। आप बड़े पढ़े लिखे समझते हैं अपने आप को, सोचते हैं कि जाइए हम क्या कर लेंगे। मैं इस मामले को लेकर के जो आदिवासी जमीन है उसको भी इससे पहले जो अभी नहीं है, Ranchi के रजिस्ट्रार ने उसको रजिस्ट्री कर दिया, मैंने उसको भी पार्टी बनाया। S T S C S T act में अब रेत को लेकर के केस भी किए हुए हैं और वहां के डीएसपी जो अनुसंधान में पॉजिटिव रिपोर्ट दिया है। मैं चाहता हूं कि ये जो आप जो आंदोलन ने उठाया है, ये जो हमारी सरकार है, आदिवासी सरकार जिसको कहते हैं, यहाँ के माननीय मुख्यमंत्री जो hemant soren से हम मांग करना चाहते हैं, निवेदन करना चाहते हैं कि उसकी पार्टी और हमारे जो आंदोलन है वो जमीन और जल जंगल जमीन को लेकर के है। और बिरसा मुंडा का ही आंदोलन था, धर्म और जमीन। आज यदि बिरसा मुंडा होते या नहीं भी हैं तो उनकी आत्मा रोती होगी। इसलिए जो भी पदाधिकारी हो यदि गलत ढंग से निबंधित करता है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। और हम लोग इसको आंदोलन को सोच रहे थे और ये अच्छा हमारा तालमेल मिला News11 का, और इसको हम आगे बढ़ाने का काम करेंगे और दूध का दूध पानी का पानी करने का काम करेंगे हम।
सुशांतो दा, ये तो संभव ही नहीं है कि रजिस्ट्रार जो संतोष जी इन पर किसी का वरदहस्त नहीं है, वरना मामला विधानसभा में उठ गया। हमने ऑडियो सुनाया, उस ऑडियो में भी इनका नाम आया था, आप उस दिन भी मौजूद थे, आपको बाकायदा इसमें सुना था कि एक पूरा नेक्सस है इनका, ठीक है। इनके ऊपर किसका वरदहस्त है इस पर तो चर्चा होगी, लेकिन जिसका भी वरदहस्त है वो वरदहस्त बहुत मजबूत है। कि आप देखिए कि अभी भी बाकायदा ये उस पद को सुशोभित कर रहे हैं इतने आरोपों के बाद भी।
अभिषेक जी ये बता दें कि Jharkhand बनने के बाद तो जमीन लूटी जा रही है एकदम निश्चित तौर पर। ट्राइबलों की जमीन हम लोग लड़ रहे, संघर्ष करके जितनी जमीन आपस करा सके हम लोग आपस करवाएं। लेकिन ये हम लोग जो उस दिन बैठे थे जिस पीरियड में, आप गौर करेंगे कि 18, 19 और 20 जितना भी ये सब देखेंगे आप डीड का ट्रांसफर इसी इसी अरगोड़ा और इसी इसी अरगोड़ा में हमने हमें लगता है कि इस News11 की पहली थी वो लड़ाई जो हम लोग छियानवे डिसमिल लेके बैठे थे, बस इन्हीं के समय में वो एक ट्राइबल की जमीन पाहनी पाहन की जमीन उसको जनरल में ट्रांसफर कर दिया और उनको हम लोग बहुत दिक्कत से उसका रिजेक्ट करवाए, क्या म्यूटेशन रिजेक्ट करवाए।
ऑनलाइन ऑफलाइन इसी हम्म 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 बिल्कुल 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 हम्म हम्म हम्म
लेकिन इस 20 दिन पहले उसमें फिर तोड़ फोड़ करके उसको कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आज थाना में केस है बोलकर वहां कुछ नहीं आते, धरपकड़ चल रहे।
हम्म
लेकिन धरपकड़ से क्या होने का है, पहला है इन इन रजिस्ट्रार रजिस्ट्रार के बाद सीओ जी है, इन लोग साहब लोग को इनको पर कोई मामले दर्ज नहीं होते।
हम्म हम्म अच्छा, आप अंदाजा लगाइए सुशांत, तो एक छोटा सा मैं एग्जांपल दे रहा हूं। अभी कुछ दिन पहले हमने गोमिया का एक जमीन की खबर दिखाई थी, कोई महेश नायक करके शख्स थे, वो आए थे हमारे पास, बहुत गरीब से आदमी थे, तो उन्होंने कहा कि भाई ऐसी ऐसी बात है, हमारी गलत वंशावली बना करके और अंचल अधिकारी ने हमारी जमीन का म्यूटेशन कर करके जमीन बिकवा दी। चलिए हमने खबर दिखाई, अभी अंचल अधिकारी का तबादला हो गया, एक नए अंचल अधिकारी आए, उनको भेजा गया महेश नायक को। आम आदमी से ये अंचलाधिकारी, ये रजिस्ट्रार, ये भूमि भू राजस्व विभाग के अधिकारी, ये तमाम लोग सीधे मुंह बात तक नहीं करते। उस शख्स ने मुझे एक छोटी सी रिकॉर्डिंग भेजी है, उसमें जिसमें अंचलाधिकारी बोल रहे हैं कि जाओ जो करना है कर लो, अब बेच दिए तो बेच दिया। आप सोचिए कि किस लेवल की गुंडागर्दी मची हुई।
देखिए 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 ऊपर से जब तक ऐसा ना रहे तो इनकी ताकत नहीं है करने का, क्योंकि जिस जगह पर जिस कुर्सी पर वो पहुंचते हैं उस कुर्सी को वो परचेज करते हैं।
हम्म
हम इसे खुला आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहते हैं, परचेज करते हैं और उन्हें पता है कि मेरा जो पैसा लगा है उससे जब तक दस गुना नहीं हो जाएंगे तब तक इस टेबल से हमको घसकाने वाला कोई नहीं रहेगा, किसी की ताकत नहीं है। सीएन हमारे यहां पर एक जमीन में मामला में क्या है कि जब तक अब सरकारी सरकारी कुछ जमीन को दस्तावेज गलत तरीका से अगर उपयोग ना करें तो उस पर उस पर कोई क्राइम बनता ही नहीं है। तो इसके चलते अगर हमारा कुछ जमीन को बेच दिया जाए, चाहे प्रेमसाय के बेच दिया जाए, चाहे आपके बेच दिया जाए, उस सीओ का कुछ नहीं होगा।
वो म्यूटेशन गलत भी कर देगा, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होगा। हमने आगे बैठ के देखा, इसी चैनल के माध्यम से हमने कांके सीओ का देखा। आज कांके सीओ के ऊपर जो मामला दर्ज था, जो मामला लगा है, उस मामला पर कैसे दूसरे जगह पोस्टिंग हो जाते हैं, फिर उसको क्यों नहीं ठंडे बस्ते में डाल के रखते हैं कि जब तक वो केस क्लियर नहीं होगा आप किसी जगह जा नहीं सकते। क्योंकि इसलिए जाते हैं क्योंकि उनके पैसे लगे हुए, पैसे पैसे से वो आते हैं और उसी पैसे के ताकत पर बोलते हैं। अभी भी जो अरगोड़ा सीओ है, आज के डेट में भी बोल रहे हैं, वहां भी अभी भी गलत हो रहा। अभी भी जो दुमका से आए हुए अरगोड़ा सीओ, अभी नए नए आए हुए, वहां भी गलत हो रहा, हमें पता चल रहा। समय नहीं है क्योंकि हम लोग पूरे राज्य में दौड़ते हैं, उनके पास भी जाएंगे। हमें पास आया है कंप्लेन, कंप्लेन आया है कि इस तरह से मामला वहां भी अभी भी हो रहा ट्राइबल के जमीन पर। क्यों क्यों नहीं रुकते हैं भाई? हमारी तो ये जो ये जो हमारी जो सरकार आई है, ये आदिवासी हित में आई है, इस पर अभी ट्राइबल के लिए कुछ काम नहीं किया अभिषेक जी, लेकिन एक लोगों का जो ताकत मिला है, आदिवासी मूलवासियों को जो ताकत मिला है कि हेमंत जी की जो सरकार आई है ये मजबूत सरकार है और हमें इससे न्याय मिलेगी।
हम्म
लेकिन न्याय अभी मिला नहीं है, मिलना अभी बाकी है। तो अब कोरोना काल अभी खत्म की ओर है, माने बढ़ता घटता जो भी है, लेकिन लोग का डर कम, कम हुआ है इसमें।
बाकी है, हाँ वो जो भी है। नहीं, लेकिन मेरा मेरा सवाल ये है, प्रेमशाही भाई से मेरा ये सवाल है, प्रेमशाही जी मैं तो बहुत सिंपल सवाल और एकदम सीधा सवाल पूछ रहा हूं कि भाई क्या हम इतने कमजोर हैं? क्या लास्ट में तो हम झारखंडियों के पास क्या उपाय बचता है? लास्ट में तो इस Jharkhand को एक बारूद बना करके छोड़ दिया जा रहा है, जिधर देखिए उधर ही लूट ले रहे हैं। अब मैं ही हूं या आप ही हैं, कोई आ करके हम रात में सो रहे हैं, सुबह उठेंगे पता चलेगा कि भाई हमारी जमीन का म्यूटेशन किसी और के नाम से हो गया, हम क्या करेंगे? हम एक जगह फरियाद करेंगे, दूसरी जगह फरियाद करेंगे, लास्ट में या तो खुद फांसी पे टंग जाएंगे या सामने वाले को टांग देंगे। तो एक बारूद पर बिठा दिया पूरे Jharkhand को।
देखिए, ये आपको आत्मगलानी करने की जरूरत नहीं है। मैं आपके चैनल में मैं समझता हूं कि आपकी जमीन का आंदोलन मीडिया के माध्यम से एक महीने से चल रहा है, एक एक करके,
हम्म ज्यादा हम्म
ज्यादा दो दो
गोमिया हो चाहे आपने दिखाया गिरिडीह जिला के, के मामले को दिखाया, हर मामले को मतलब पूरा प्रमुखता से आपने दिखलाया।
हम्म हम्म हाँ दिखाया हमने। हम्म हम्म
और मैं इसलिए सैल्यूट करना चाहता हूं, जितने भी यहां पर आदिवासी ऑर्गेनाइजेशन हैं
हम्म हम्म
वो कोई भी जमीन के मामले पर रूल ऑफ लॉ काम नहीं करते हैं।
हम्म हम्म
दलाली प्रक्रिया हमारे बीच में भी है और अफसर तो चाहता ही है।
जी,
और ये बात बड़ी चीज है कि अफसर जितने भी यहाँ पर जो जमीन का हेराफेरी कर रहे हैं, सबका ऊपर से साया है।
हम्म हम्म
एक टेंडर होती है इसके लिए, एकदम टेंडर होती है कि हम इस जगह जाएंगे तो कितना लेंगे।
एकदम एकदम
तो उसके बाद अब इसका सबसे बड़ा चीज हमें लगता है कि पॉलिटिकल इच्छा शक्ति का अभाव, घोर अभाव, क्योंकि जमीन के मामले में जो रजिस्ट्रार ही नहीं, सीओ, आप उनकी संपत्ति की जांच कर लें।
हम्म हम्म
मैं तो मांग करना चाहता हूं इस, इस मीडिया के माध्यम से उनकी गाड़ी जो है देखेंगे ना पचास लाख की गाड़ी में घूमते हैं एक एक करोड़ की गाड़ी में घूमते हैं।
सर सर मैंने तो बाकायदा बक,
दिखाएं
आपने आपने तो दिखाया भी, लेकिन आपने एक को दिखाया ना,
हमने तो दिखा दिया है कि अंचल अधिकारी तोता पालते हैं, रजिस्ट्रार तोता पालते हैं, मैंने तो दिखाया, कईयों का दिखाया।
नहीं एक को आपने दिखाया,
लेकिन सवाल यह है कि आखिर कार्रवाई से, देखिए कार्रवाई से इसलिए आप जितना भी हमारा स्टिंग ऑपरेशन देखिएगा सब में बात यह आती है कि भाई ऊपर तक जाता है, ऊपर कौन बैठा है? मेरा सवाल तो यह है कि ऊपर कौन बैठा है? ऊपर वाले तो ईमानदार बने रह जाते हैं। आप आपने आज तक कभी किसी राजस्व सचिव पर कार्रवाई करते हुए देखा है?
कोई मान
ना,
आपने सचिव लेवल के किसी अधिकारी को सस्पेंड होते देखा है?
नहीं, नहीं देखा, नहीं देखा।
नहीं देखा ना। आपने किसी अंचलाधिकारी को जेल जाते देखा है? नहीं देखा होगा, यहाँ पे नहीं देखा होगा। अरे घूस लेते एसीबी पकड़ती है तो किसको पकड़ती है? कर्मचारी को पकड़ती है। किसको पकड़ती है? अमीन को पकड़ती है।
हाँ, हल्का कर्मचारी पकड़ा गया।
है, हल्का कर्मचारी पकड़ाता है। क्या सीओ घूस नहीं लेता, बीडीओ घूस नहीं लेते?
और वो कर्मचारी किसके लिए घूस ले रहे हैं?
किसके लिए ले रहा है, किसके आदेश से घूस ले रहा है? मजा लेके अगर सीओ न चाहे तो उनके अंचल क्षेत्र का एक कर्मचारी या एक अमीन घूस ले लेगा।
और चाहे अमीन पैसा ले लेगा जी।
तो आखिर हम उस जड़ पर कार्रवाई करने से क्यों डर रहे हैं?
ये सब मैं बोला ना कि ये पॉलिटिकल पावर, पॉलिटिकल इच्छा शक्ति जो होना चाहिए वो Jharkhand में जमीन के मामले में कमी है।
हम्म
हमें तो लगता है नेताओं पर भी ये कमीशन जाता है, मैं खुल के बोलना चाहता हूं।
हम्म हम्म हम्म
और हम देखते हैं कि भीतर खाने में हर नेताओं का, हर नौकरशाह का, हर व्यापारियों का आदिवासी जमीन पर नजर है।
हम्म हम्म।
झूठा हुक्मनामा बना करके, झूठा ये बना करके उसको बहुत तरीके से कोर्ट में घसीटता है। आदिवासी दौड़ते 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 एक तरफा हार जाता है।
हाँ, आप जाइएगा
अभिषेक जी,
इस तरह की बातें हैं।
सुशांतो दा, आप जाइएगा जमीन की शिकायत लेकर के कहे तो सीओ डांट के भगा देंगे, एफआईआर दर्ज करवाइए।
हाँ,
मैं एक उदाहरण दे रहा हूं कि चास का एक मामला है, एक अशोक चौधरी जी हैं जो रोज मेरे पास फोन करते हैं कि सर मेरी जमीन है, और जमीन बाकायदा उनकी है, बाकायदा एसडीएम कोर्ट से उनके पक्ष में फैसला आ चुका है, लेकिन फिर भी अंचलाधिकारी उन्हें भगा दे रहे हैं, इसलिए भगा दे रहे हैं, कह रहे हैं कि टाइटल सूट फाइल कीजिए आप।
हम्म,
अब टाइटल सूट वो फाइल करेंगे तो उनकी उम्र है अभी लगभग यूं मान करके चलिए कि पचपन साल, उनकी पूरी जिंदगी निकल जाएगी तब जाकर के उनकी जमीन के का फैसला आएगा, फैसला चाहे जो भी आएगा, लेकिन अगर उनके पक्ष में फैसला आएगा उसके बाद उस पक्ष में फैसले के लिए उनके बच्चे दौड़ते रह जाएंगे, वो कभी उस जमीन का उपभोग नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके का खेल चल रहा है कि आप इस विशेष सर्कल में फंसे रह जाइए। अब जैसे संतोष को ही देख लीजिए, रजिस्ट्रार संतोष के खिलाफ देख लीजिए, विधायक विरंची नारायण ने सदन में मामला उठाया, बाकायदा एफआईआर दर्ज है, सीआईडी जांच कर रही है इनके खिलाफ। क्या इनको पद पर बने रहना चाहिए? आप ही सोचिए कि क्या ये जनता जो देख रही है वो सोचे कि क्या इनको पद पर बने रहना चाहिए?
जी नहीं, एक एक रजिस्ट्रार को एकदम हटना चाहिए। और पहला है कि हटने के बाद ऐसा नहीं कि यहां का रजिस्ट्रार है उसको दूसरे जगह ले जाकर पोस्ट दे दे, तो क्या फायदा हुआ उसे हटा के?
हम्म हम्म
उस पर जनता को पता चले कि उसको पनिश हुआ, उन्होंने छह महीना तक ड्यूटी पर ना गया, तो उसके बाद उसका अगर रिजल्ट जो आएगा, अगर उसे नेगेटिव आएगा, उसके अगर पक्ष में रहा तो ठीक है, नेगेटिव आया तो बैठेगा, उसके नौकरी जाएंगे, उसे सस्पेंड होंगे।
हम्म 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 वही बात है।
लेकिन यहां पर क्या है, अगर गांव के देखिए हमारे ट्राइबल जो क्षेत्र है, ट्राइबल क्षेत्र से जो भी केस लेके आते हैं वो समझ लेते हैं कि एक चिट्ठी हमने सीओ को दे दिया मतलब मैंने जीत गया।
हम्म।
उनके बाद वो आते नहीं दो महीना तक, जहां दो महीना तक नहीं आएंगे उनका पक्ष ने उसका उल्टा उल्टा पक्ष कर देंगे। और अगर आप वहां से अगर नाराजगी हो जाए उसका आप सर्टिफाई कॉपी निकालिएगा तो आपको देंगे एक महीना में, ग्रामीण को देंगे छह महीना में।
हम्म।
उसका आप लेके जब आप एलआरडीसी के पास आएंगे, एलआरडीसी के पास जब देंगे कि वो पक्ष मेरा ये जमीन को लूट लिए गए, तो एलआरडीसी क्या करेंगे, सीओ को कॉल करने चाहिए, एलआरडीसी को, सीओ को लेटर भेजना चाहिए कि आप इसके कॉपी हमें दे, इसका क्या प्रॉब्लम है।
हम्म।
और रजिस्ट्रार को भी बोलने की जरूरत है कि भाई रजिस्ट्रार भी हमें ये डीड दे, इसका क्या इन लोग का तकलीफ है, इसको हम जांच करेंगे। एलआरडीसी के पास फुर्सत कहां? एलआरडीसी क्या करते हैं, दोनों पक्ष को, अभिषेक जी एक सेकंड, दोनों पक्ष को चिट्ठी दे देते हैं कि आप लोग दोनों आइए, नोटिस, अब दोनों आ गए, नोटिस आ गए, दोनों आ गए।
अच्छा, और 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 देखिए, हम्म,
जब दोनों अगल बगल के लड़ाई करते करते कोर्ट तक पहुंचते हैं तो उसमें बीच में दलाल लग जाते हैं कि आपस में बतिया लो। अब वो कोर्ट का मामला ही नहीं रहा, जो मामला वहां लेन देन के करने के चलते वो कोर्ट आए थे वो लेन देन कोर्ट में हो रहे हैं। तो ये क्या कैसा न्याय?
अच्छा देखिए प्रेमशाही जी, एक और बात मैं बता रहा हूं, राजधानी Ranchi के बीचों बीच खाता नंबर 119 है, डीएवी हेहल के सामने आपने पूरी वो जमीन देखी होगी, आप उधर से गुजरे होंगे तो आपने देखा होगा। मैं कहता हूं कि किसी की हिम्मत कैसे हो जाती है कि हम आदिवासियों की जमीन पर वो जबरदस्ती आकर के बुलडोजर चला दे। मुझे ये बोलने में कोई गुरेज नहीं है कि ये Jharkhand हमारा है, हम मूलवासियों का है, हम झारखंडियों का है, हम आदिवासियों का है।
अभिषेक जी, ये हम यहाँ दावा करके बैठ के बोलते हैं, यहाँ पर कोई भी मूलवासी और आदिवासी का जमीन नहीं लूटा है, मूलवासी और आदिवासी मिलकर जमीन लुटवाया है।
हम्म। हम्म। हाँ।
कुछ लोग को अगर नाम ले ले तो हम इसे एकदम यहां खंडन होकर हम यहाँ बात को रखने चाहते हैं कि देखिए किसी हमारे जो हमारे हम जिस क्षेत्र पे आते हैं, घाघरा, बड़ा घाघरा, छोटा घाघरा, प्रेमसाई जी जानेंगे वहां भी वो रहे हैं और रहते हैं, वहां पर दम है किसी और की जमीन ले लेना?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ, बड़ा घाघरा, हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
अरे ट्राइबल ही नहीं लेने आते थे वहां जमीन, हम लोग बचपन से देखे हैं, लेकिन अब जाके वहां देख लीजिए नॉन ट्राइबल ट्राइबल के जमीन पर घर बनाए हुए, कैसे बनाए हुए हैं,
हम्म। एग्जैक्टली यही होता है। एग्जैक्टली प्रेमसाई जी, यही कहना चाह रहा हूं मैं कि 119 की जब हम लड़ाई लड़ रहे थे तो कुछ आदिवासी संगठन हमारे खिलाफ खड़े हो गए।
हाँ, मैं सुना हूँ आपकी बातों में भी, आपके भी आदिवासी संगठन हमारा विरोध कर रहा है।
कुछ आदिवासी संग... हाँ, वो हमारे खिलाफ में खड़े हो गए।
हाँ, और इस मंच से मैं उसकी निंदा भी करता हूँ क्योंकि मैं आदिवासी ऑर्गेनाइजेशन चलाता हूँ।
हम्म।
एकदम सही।
लेकिन जो ये जो सजा कैसे हो इसके लिए घबराने की बात नहीं है।
हम्म। हम्म।
आदिवासी जन परिषद हमेशा साथ है, सुशांतो जी का ऑर्गेनाइजेशन साथ है।
हम्म।
ऐसे ऐसे हम पूरा टोलिया बनाएंगे और आपके साथ लड़ करके इसको जो भी है जमीन का वायलेशन कर रहा है उसको हम सजा दिलाने का काम करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
मैं ये दूसरी बात ही कहना चाहता हूँ जमीन के मुद्दे को लेकर के, कैसे अफसर जो है फाइल को ऊपर फेंकता है, फाइल नीचे फेंकता है।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोगों ने दो साल तीन साल पहले जरपेस्की का मामला मामला पकड़ा था, वो जो है बुकरू का मामला है और उसके नेता हैं आपके कौन तिवारी हैं, वस्तु बिहार चलाते हैं, जो दिल्ली प्रदेश के बीजेपी के अध्यक्ष हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म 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 अच्छा ठीक। हम्म
हम लोगों ने लिखा पढ़ी किया और जरपेस्की जो जमीन है वो सात साल में सोखता वापस हो जाती है।
हम्म
इसको अंग्रेजी में कहते हैं मनी लेंडर एक्ट 1974।
हम्म पीएमएलए के तहत होती है।
हाँ हाँ, और उसको भुगत बंधा भी बोलते हैं, खै खलासी भी बोलते हैं।
हम्म हम्म हम्म
जी।
ये तो ये मामले को लेकर के हम लोगों ने लड़ाई किया, लिखा पढ़ी किए, ओ ये तो मेरा मामला नहीं है, ऊपर वाला मामला है।
हम्म
और मैं बता दूं नब्बे दिन के अंदर जरपेश की जमीन को भी आप दखल दहानी दे सकते हैं, उसकी दस्तावेज है, मैं उसको मुहैया कराऊंगा, है ना।
हम्म
तो इस तरह का दौड़ते दौड़ते ऊपर चला जाता है, कभी नीचे चला जाता है, और इधर जो है वस्तु विहार बना रहा है। तो मैं ये चाहता था कि मैं कब्जा करूंगा, लेकिन संविधान के दायरे पर करूंगा।
हम्म
एक आप नोटिस दीजिए कब्जा करने के लिए, लेकिन कभी भी नहीं दिया, फाइल को कभी ऊपर कभी इधर। तो इस तरह के मामले पूरे हम Ranchi में दस्तावेज के साथ मेरे पास है। मैं चाहता हूं कि भाई ये संवैधानिक देश है, डेमोक्रेसी है, तो हम उसी रूल ऑफ लॉ लड़ेंगे।
हम्म।
लेकिन अब तो लगता है कि हमें फिर से बिरसा मुंडा और सिद्धू कानू के तर्ज पर हमें लगता है कि तलवार उठाना पड़ेगा, तीर धनुष उठाना पड़ेगा, इस टाइप का हमें महसूस हो रहा है।
अच्छा सुशांतो, तो देखिए देवघर से हमने जमीन का ये खेल दिखाने की शुरुआत की, ठीक है। देवघर सीओ के खिलाफ हमने खेल दिखाया, उनका बाकायदा सब कच्चा चिट्ठा खोल दिया, लेकिन उन पर कार्रवाई ये बोल करके हुई कि भाई कुछ दिनों से वो बिना बताए ऑफिस से गायब है,
हम्म बस यही कमजोर करना,
है ना। गिरिडीह सीओ के खिलाफ हमने स्टिंग ऑपरेशन दिखाया जिसमें वो कबूल कर रहे हैं, क्या कार्रवाई हुई? कोई कार्रवाई नहीं हुई। सरिया सीओ के खिलाफ बाकायदा ऑडियो था जिसमें यह था कि भाई उनके जो हस्बैंड है सरिया में, वो अंचल कार्यालय के बाहर केबिन बना करके बैठते हैं कि जो म्यूटेशन अंचल के अंदर नहीं हो सकता गैर मजरुआ का, वो बाहर में पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार रुपए पर डिसमिल के हिसाब से वो हो जाएगा। सोनू शर्मा उनका नाम था कि उनके पास चल जाइए, हो जाएगा। क्या कार्रवाई हुई? भेज दिया लातेहार के हेरहंज में। ये कोई कार्रवाई है?
कुछ नहीं।
ट्रांसफर कर दिया, क्या ये कार्रवाई है? नामकुम सीओ के खिलाफ, तत्कालीन नामकुम सीओ के खिलाफ दिखाया हमने, क्या कार्रवाई की?
हम्म ट्रांसफर ट्रांसफर
ठंडे बस्ते में डाल दिया। आपने सस्पेंड किया उन्हें? नहीं किया। नगड़ी सीओ ने औद्योगिक जमीन की म्यूटेशन करवा दिया, औद्योगिक जमीन भिजवा दिया, बिकवा दिया, क्या कार्रवाई हुआ?
वो भी चले गए दूसरे जगह।
एक जगह से दूसरी जगह ज्यादा से ज्यादा क्या हुआ? महीने की तनख्वाह आ रही है। अरे भैया, इतना भ्रष्टाचार करने के बाद अगर कोई इतना अरबों अरब का भ्रष्टाचार कर लेता है तो उसे आपकी तनख्वाह की जरूरत पड़ेगी क्या? वो तो महीने में बैंक में इतना इंटरेस्ट खाएगा कि उसको और कोई काम करने की जरूरत नहीं है। और वो क्यों नहीं करेगा भ्रष्टाचार? अब संतोष जी को ही देख लीजिए, क्यों नहीं करेंगे भ्रष्टाचार?
निश्चित
इतना कुछ दिखाने के बावजूद संतोष जी मजे में है, आराम से अपने एसी में बैठ करके और टीवी देख रहे होंगे, सोफे पर बैठ करके मजे ले रहे होंगे। वो हमारी इस डिबेट का मखौल उड़ा रहे होंगे हमारा।
जी, इस तरह के मामला बहुत सारे हैं। और इस बार की जो हाल फिलहाल में जो ट्रांसफर हुए बहुत सा सीओ माफी मांग लिए, कुछ तो है, पचास में से कुछ सीओ है जो काम कर रहे हैं, वो माफी मांग लिया, ना मेरे पास पैसा है, ना हम किसी अंचल जा सकते हैं, हमको जहां भेजना है भेज दो, हम, हम हमारे पास भी उसका रिकॉर्ड है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जिस सीओ को बचाने के लिए आज देखिए इतने बड़े आंदोलन, हमारे कांके सीओ चले गए, कुछ हुआ?
हम्म
कुछ नहीं हुआ, उन्होंने गैर मजरूआ जमीन पर जितना साह कर दिया। लेकिन इसका कंप्लेन किनके पास जाते? डीसी। अब डीसी साहब अगर उसके अगेंस्ट में कुछ लिखा पढ़ी नहीं करेंगे, इतना दुलार से लिख, लिखते हैं, लगता है कि अपनी दामाद है, इतने दुलार रहते हैं। ये जो जब तक ये नहीं हटेंगे तब तक इस पर कार्रवाई नहीं होगा, और जब तक नॉन बेलेबल सेक्शन नहीं लग रहा इस पर कौन सी कार्रवाई होगी?
इन पर क्रिमिनल एक्टिविटी का केस लगेगा।
क्रिमिनल है जी, यही लगना है। और गैर मजरूआ आम जाम जो जमीन बेच देते हैं, जो उसमें क्रिमिनल एक्ट लगने के लिए तो सबसे बड़ा साबुत है कि आप गैर मजरूआ जमीन को बंदोबस्ती कैसे कर देते हैं,
अभी जैसे हम जो मामला दिखा रहे हैं अरगोड़ा का, ये तो क्रिमिनल एक्ट है सर,
एकदम लगना, लेकिन नहीं लगेंगे क्योंकि हो सके ये जो रजिस्ट्रार जो है, रजिस्ट्रार अभी पोस्टिंग में आने टाइम अगर ऐसा कुछ हो गए उनके साथ कि अभी तक उसका पूरा कंप्लीट दस गुना वसूली नहीं हुई है, तब तक वो ताव दे के बैठे रहते हैं कि कुछ नहीं होगा, बिगाड़ने जो करना है कर लो।
हम्म
ये बात अगर किसी कर्मचारी को जा कर्मचारी बोल रहे हैं, आपको बताइए अगर इस तरह से बोले तो उसका क्या करेंगे आप? इस पर कार्रवाई करनी चाहिए और सरकार देख रही है, हमें पूरा विश्वास है कि काम हो गया।
अच्छा, दूसरी चीज देखिए प्रेमशाही भाई, एक और बात मैं बता रहा हूं, अंचल अधिकारी, रजिस्ट्रार, ये तो चलिए बहुत ऊपर की बात हो गई। आप अगर एक अंचल कार्यालय में कोई कर्मचारी तैनात है, उसकी संपत्ति की जांच कर लीजिएगा, छोड़िए बहुत ऊंचे और ऊपर की बात, आप <laughs> आप छोटे मोटे कर्मचारी की जांच अगर कर लीजिएगा
अशोक अशोक सिंह पेट्रोल पंप से लेकर सब है,
तो आप आश्चर्यचकित रह जाइएगा। आप सोचिएगा।
आप आपका एक सवाल बहुत बड़ा है कि कार्रवाई क्यों नहीं हो रही।
हम्म हम्म
हम इतने आंदोलन कर रहे हैं, हम तो चाहेंगे, हमारे मित्र भी हैं, आने वाला समय में जब कोरोना के
हम्म
एकदम
अंदर में ही यदि Jharkhand बंद करना होगा तो इसके लिए Jharkhand बंद भी करेंगे। लेकिन आप डरिए नहीं, आवाज़ को उठाते रहिए, क्योंकि हम देखते हैं कि पूरे Jharkhand में हमको लगता है कि 85 प्रतिशत जो सीओ हैं, चाहे रजिस्ट्रार हैं, वो कहा गया है कि जहाँ जहाँ पॉलिटिकल पावर जो है ना कमज़ोर होगा ना, तो वो नौकर साहब बरियार हो जाते हैं। ये कमज़ोर स्थिति की दिख रहा है। और हम तो अपील करना चाहते हैं, हम फिर से Jharkhand मुक्ति मोर्चा और गठबंधन के जो नेता लोग हैं, यहाँ के सीएम हैं, कि अविलंब इस पर कार्रवाई करें, चाहे जो भी हो, उसकी सबूत सबूत मिल ही जाएगी, सबूत दे भी रहे हैं।
सबूत आप हमसे आके लीजिए ना।
हाँ तो, तो सबूत सबूत है।
सबूते सबूत कितना लीजिएगा, थक
सबूत तो हम।
से लीजिए।
सबूत।
और आप जो है उसको सस्पेंड भी नहीं करते हैं, ट्रांसफर कहीं कर देते हैं। इसका मतलब देखिए, नौकरशाह और ये पॉलिटिकल जो है वो सभी दोनों एक एक ही चीज के चट्टे बट्टे हैं।
मैं मैं बता रहा हूं आपको, कोई रजिस्ट्री कार्यालय आप घूम जाइए, खाली आधे घंटे खाली आप जा करके वहां बैठ जाइए, सिर्फ आधे घंटे, आपको आधे घंटे में ऐसे ऐसे सबूत मिल जाएंगे कि आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। कोई अंचल कार्यालय चले जाइए, आप पंद्रह मिनट सिर्फ चारों तरफ घूम जाइएगा। मैंने सिर्फ एक अंचल कार्यालय में पैर रखा, शायद जो लोग News11 देखते हैं साहब लाइन लग गई। रोज मैं ऑफिस आता हूं और बाहर कोई ना कोई पीड़ित परिवार बैठा रहता है कि सर हमारी ऐसी जमीन है, सीओ साहब ने ऐसा कर दिया, रजिस्ट्रार साहब ने ऐसा कर दिया। मतलब ये स्थिति हो चुकी है।
आपको हम अभिषेक जी बता दें, पंद्रह किलो का जो ऑयल का जो टीन आता है ना, उसको आप ऊपर में छेद है, कुछ नहीं, आपको कुछ नहीं लिखना है उसमें, खाली लिख लीजिए कंप्लेन बॉक्स जमीन के मामले में, आपका नाम नहीं लिखना है, फोन नंबर नहीं लिखना है, और उसको रात को जाके टांग दीजिए, शाम को जाइएगा पूरा भर जाएगा।
हम्म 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 सही बात है, सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल।
इस तरह पोजीशन है लोगों का, इतना खौफ डर। सब जानते हैं कि हमें अगर सीओ ऑफिस आ रहे हैं, अगर हम रजिस्ट्रार के यहां जा रहे हैं, हमको घूस देना है। वो तय मान लेते हैं कि कितना बीस डिसमिल जमीन है, अच्छा तो हिसाब कर लेते हैं, इसका पांच का हिसाब से कर लो, इतना देना है सर, थोड़ा सा कम नहीं होगा।
अच्छा, दस पंद्रह दस पंद्रह डिसमिल की तो बात ही नहीं है।
और बात भी करते हैं, है? नहीं नहीं नहीं, वो सब
दस पंद्रह डिसमिल का तो मामला मतलब मुझे दिखाने में शर्म आ रही है।
वो तो चाय हुई के लिए छोड़ देते हैं लोग।
हाँ, वो छोड़ दिया जाता है। आप एक जमीन का घोटाला कितने का? सौ एकड़ का।
हाँ, दो सौ एकड़, पांच सौ एकड़, अच्छा, अरे सारे जमीन ट्राइबल की जमीन बिकती है।
कितना घोटाला? डेढ़ सौ एकड़ बेच दी। कितना कर दिया? दो सौ एकड़ कर दिया। अरे सब हलवा है क्या?
अभी
पूरा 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 ये जो है सभी जो मुद्दे हैं,
पूरे सर्विस लैंड बेच दिए बड़ा घाघरा के अंदर, फ्लैट बन गए, कौन करेंगे कंप्लेन?
जी प्रेम साई जी।
ये जमीन का जो बहुत बड़ा रैकेट चल रहा है सर, और इतनी रैकेट चल रही है, शर्म आता है हम लोगों को। और सीओ का जो इलाका है एक कोकस से भरा हुआ है, उसमें दो चार दलाल भी रहते हैं कि रजिस्ट्री कितना कैसे करेंगे, इसको गलत को म्यूटेशन कैसे करेंगे और उसको कितना पैसा हमारा ये होगा। लोग उसके जो जमीन दलाल लोग भी ऐसे होते हैं कि उसके एवज में कहाँ घुमाना फिराना, कितना पैसा, सब एक सेटल ये चीज है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
इसलिए हमें लगता है कि आपका आंदोलन बिरसा मुंडा की तर्ज पर है, हमें जागना होगा। और सभी सामाजिक संगठनों से अपील करना चाहते हैं कि जो आपने जो रास्ता दिखाया है जमीन बचाने के लिए, और हम अपील करना चाहते हैं जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है वो सहयोग करें, नहीं तो जमीन नहीं बचेगी तो आदिवासी भी नहीं बचेंगे।
हाँ, मुझे बस मुझे बस एक बिल्कुल एक शेर याद आता है कि लकड़ी के कटने का किस्सा नहीं होता अगर कुल्हाड़ी के पीछे लकड़ी का हिस्सा नहीं होता। हमें जागना पड़ेगा, सरकार जागे ना जागे अब उससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे आपको हम जैसे लोगों को जागना पड़ेगा, हम जैसे मूलवासियों को, आदिवासियों को जागना पड़ेगा। हमें पहचानना पड़ेगा कि हमारा अधिकार क्या है, वरना संतोष कुमार जैसे रजिस्ट्रार और सीओ अंचलाधिकारी ऐसे लोग हर जगह बैठे हुए हैं जो हमारे अधिकार को लूटना चाहते हैं।
और इतिहास गवाह है कि ये धरती बिरसा मुंडा की धरती है, ये धरती सीधो कानू की धरती है, ये धरती उलगुलान की धरती है। बाकी बहुत ज्यादा कहने के लिए रह नहीं जाता है। आप भी समझदार हैं, मैं भी समझदार हूं। तो ये लड़ाई जारी रहेगी, ऐसा नहीं है कि ये लड़ाई यहां खत्म होगी। मेरा वादा फिर से है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बहुत शुक्रिया प्रेमशाही जी आपका कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सुशांतो दा बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और इतना लंबा सफर तय करके सिर्फ आप इस डिबेट में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का। ये लड़ाई जारी रहेगी भ्रष्टाचार के खिलाफ। भ्रष्टाचार को हम भ्रष्टाचार का सीना चीर के ही दम लेंगे। भ्रष्टाचार के खिलाफ हमने भी उलगुलान किया है। यहाँ एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपको हम दिखाएंगे कि कैसे धनबाद के आमाघाटा में खेला हो गया और साथ ही दिखाएंगे कि कैसे Jharkhand में अमीन साहब घूस मांगते हैं। पहले एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं।